ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। जय माता दी, हर हर महादेव। आज इस वीडियो में जानेंगे माँ काली माँ कालका के व्रत की विधि कब से शुरू करें, उद्यापन कैसे करें, समस्त नियम, भोजन इत्यादि से संबंधित मंत्र, पूजा विधि, पूरी जानकारी इस वीडियो में आप सभी को बताने का प्रयास करूंगी। इस कलयुग में हम सभी जानते हैं जो भक्त माँ कालका को मानते हैं, माँ काली को, माता रानी के किसी भी स्वरूप को मानते हैं, माता रानी इस कलयुग में सबसे ज़्यादा शक्तिपुंज के रूप में जानी जाती है। जो भी भक्त सच्चे भाव सच्चे मन से अपनी श्रद्धा सामर्थ्य अनुसार माँ कालका माता रानी के किसी भी स्वरूप का पूजन अर्चन करता है, माता रानी उसे किसी न किसी रूप में दर्शन देती हैं, संकेत देती हैं और उसके कष्टों का निवारण करते हुए हमेशा उसकी रक्षा करती हैं। ऐसे में अगर आप भी किसी परीक्षा इत्यादि को पास करना चाहते हैं, विवाह संबंधी बाधा को दूर करना चाहते हैं, कर्ज, धन संपदा या अपने संकट काटना चाहते हैं तो माँ कालका माँ काली के व्रत एक बार आरंभ करके देखिएगा, जरूर लाभ होगा। तो सबसे पहले किसी भी पूजा पाठ हो, कोई भी कार्य हो, सच्चे भाव, सच्चा मन और पूर्ण आस्था होनी आवश्यक है। तो ऐसे में माँ कालका के, माँ काली के व्रत कब से शुरू करने हो चाहिए, देर न करते हुए यह बताऊँ। सबसे पहले आप सभी को जो है यह व्रत शनिवार को करने चाहिए। माँ कालका के व्रत सबसे मुख्य दिन माना जाता है, माता रानी का सबसे प्रिय दिन यह माना जाता है। ऐसे में माँ कालका के जो व्रत होते हैं वह शनिवार से शुरू किए जाते हैं। किसी भी माह के शुक्ल पक्ष से आप यह व्रत जो है कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो सबसे पहले आपको माँ कालका के पिंडी पिंडी स्वरूप का या तो प्रतिमा फोटो हो मोबाइल इत्यादि में, या कोई भी आप प्रतिरूप उनका ला सकते हैं फोटो इत्यादि का। कहने का अर्थ है कि फोटो प्रतिमा नहीं है तो आप प्रिंट आउट भी निकाल कर सामान्य तौर पर पूजा कर सकते हैं। देखिए, घर से बाहर रहते हैं, जॉब इत्यादि करते हैं, तो हम सभी चाहते हैं कि माता रानी की पूजा आराधना करें, उनके मंत्रों का जाप करें। किसी कारण से कोई चीज़ नहीं हो पाती है, जिस घर में उपलब्ध है बहुत उत्तम है, नहीं तो इस तरह से भी आप माता रानी की कोई प्रतिमा फोटो जो है ले सकते हैं। सामान्य रूप से सात्विक भोजन ग्रहण कीजिएगा, मन और तन और चिंतन से माता रानी का ध्यान कीजिएगा। किसी भी पूजा पाठ में कोई भी व्रत करे तो उस देवी देवता का स्वरूप अपने मन और मस्तिष्क में हमेशा रखना चाहिए और उसके ही निष्ठा में प्रतिबिंब आपकी आंखों के सामने होना चाहिए। आप सभी किसी लाल कपड़े में बिछाकर और अपने लिए लाल या काले रंग के वस्त्रों का चयन करते हुए माता रानी की प्रतिमा फोटो जो है स्थापित कर लीजिए। सामान्य तौर पर माता रानी को आप गुड़ चना का भोग लगा सकते हैं या माता रानी के प्रिय चने और पूड़ी और हलवा का भोग लगा सकते हैं। बताशे और लौंग जरूर रखिएगा। सामान्य तौर पर मैं बता रही हूँ जो घर परिवार में उपलब्ध होती है, इससे बहुत उत्तम कर सके तो माता रानी के हलवा पूड़ी इत्यादि रोज बना सके तो बहुत उत्तम है, नहीं तो नहीं भी बना सके रोज की पूजा में तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। सामान्य लौंग का जोड़ा और बताशे भी माँ को भोग के रूप में समर्पित किए जा सकते हैं। ठीक है, प्रथम दिन की बात बता रही हूँ। माता रानी के व्रत आप संकल्प लीजिए कि कितने करना चाहते हैं कि हे माँ, इस तरह से थोड़ा सा चावल हाथ में ले लीजिए, अपना नाम और गोत्र हो बोलते हुए इस तरह से संकल्प की विधि होती है कि हे माता, हे का, कालका माँ, तू मेरी आराध्य है, मेरा नाम यह है, मेरा गोत्र यह है, मैं तुम्हारे जो है ग्यारह व्रत करूँगी, इक्कीस व्रत करूँगी और मेरे मन में यह बात है, यह पूर्ण करना माँ, इसलिए मैं इस व्रत को कर रही हूँ। चावल वहीं पर छोड़ देने हैं या फूल वहीं पर छोड़ देना है, यह होती है संकल्प की विधि। तो इस तरह से इतने व्रत किए जाते हैं इस पूजा में। और साथ ही आप सभी को जो है माता रानी की सरल तरीके से सामान्य तरह से पूजा करनी है। अब माता रानी की एक अखंड जोत जलाने का प्रयास करें जिस दिन आप शनिवार कालिका माँ के व्रत करें, सुबह से लेकर शाम तक यह जोत जलनी चाहिए। परंतु जोत जलती है तो कई कारण होते हैं, घर परिवार में कोई नहीं होता उस जोत को संभालने वाला, देखिए वर्किंग होते हैं तो यह बात बहुत ज़्यादा दिक्कत की हो जाती है। तो ऐसी स्थिति में देखिए सभी जन नौकरी भी करते हैं, सभी को अपने भरण पोषण के लिए कई कार्य करने पड़ते हैं। ऐसे में सामान्य तौर पर घी का या तेल का माता रानी के आगे खाली एक दीपक लगा दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। माँ है वह हमारे माँ स्वरूप में है, आप उन्हें जिस तरह पूजेंगे वह आपके साथ उसी स्वरूप में विराजमान हो जाएंगे। ऐसे में आप सभी सामान्य रूप से जो है सुबह शाम जो है माता रानी के आगे दीपक लगा दीजिए। अब आप सभी जो स्क्रीन पर दिया है माता रानी का यह मंत्र का जाप कर सकते हैं, काली चालीसा का पाठ कर सकते हैं, दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं या माँ दुर्गा की चालीसा का पाठ कर सकते हैं। जैसे आपकी सुविधा हो, जिस अनुसार आपको समय हो, उस तरह से आप माँ की साधना आराधना कर सकते हैं। इस तरह से पूरे दिन जो है मन और तन से जो है माता की भक्ति में रहिएगा। कहने का अर्थ है कि मन कर्म वाणी से शुद्धता रखिएगा। भोजन में जहाँ तक हो सात्विक ही चीज़ें ग्रहण कीजिएगा। इस तरह से जितने आपने व्रत ले रखे हैं उतना जब पूर्ण हो जाए माता रानी के मंदिर जरूर जाइएगा, ठीक है। आप अगर दिल्ली में रहते हैं, माँ कालका का कोई भी स्वरूप हो या उससे बाहर जो माता को आप मानते हैं, जिन स्वरूप को आप मानते हैं, वहाँ दर्शन करने पूरे दिन में ज़रूर चले जाइएगा अगर आपसे संभव हो। नहीं हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, जैसे मैंने बताया मोबाइल फ़ोटो इत्यादि के माध्यम से अभी आप दर्शन कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से शाम के समय में आप चाहें तो नमक का भोजन ले सकते हैं, नहीं तो मीठा भी खा सकते हैं। नमक खाने में भी कोई दिक्कत नहीं है, बस प्याज लहसुन से परहेज कीजिएगा। वो उस दिन आप सामान्य तौर पर छोटा सा हवन कर सकती हैं, आपसे संभव हो तो, नहीं तो यह भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। सामान्य रूप से माता रानी के लिए सोलह श्रृंगार या सामान्य जो आपसे श्रृंगार की सामग्री ला पाए वह माता रानी को समर्पित कर दीजिए। और उसको जो है घर पर कर रहे हैं तो किसी कुंवारी लड़की को दे दीजिए या माँ के मंदिर में समर्पित करके आ जाइएगा।
और साथ ही कन्याओं को घर पर बुलाकर उन्हें भोजन करवा दीजिए। इस दिन विशेष रूप से नारियल माता रानी को चढ़ाइएगा, क्योंकि अन्य दिनों माता रानी को हम नहीं चढ़ा पाते हैं, यह खास माना जाता है। और साथ ही इस दिन हलवा, पूड़ी, छोले जो माँ को प्रिय हैं वह चीज़ें बनाने का प्रयास करें और कन्याओं को जिमाकर और एक लांगुर जिला जिमाकर उनके साथ, अर्थात उन्हें भोजन करवाकर हवन हो सके तो हवन करवा दीजिए और साथ ही सुहाग की सामग्री माता को चढ़ाकर अपने व्रत को पूर्ण कीजिए, सफल कीजिए। बहुत सरल है हमारी माता रानी और सामान्य तरह की पूजा पाठ से खुश हो जाती हैं। ज़्यादा दिक्कत की कोई बात नहीं है, इतने अधिक नियमों को मान्य करने की आवश्यकता नहीं है। अगर पीरियड से हो जाए तो उस दिन जो है इस व्रत को छोड़ दीजिएगा, ठीक है। माताएं बहनें जो है पीरियड से होती हैं, मासिक धर्म होता है, तो इस दिन जो है इस व्रत को छोड़ दीजिए। अगले बार से जो है इस व्रत को शुरू कीजिएगा और काउंट कर लीजिएगा। इस तरह से सामान्य सी विधि होती है माँ कालका के, माँ काली के व्रत करने की। मन में कोई सवाल हो पूछ लीजिएगा, आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। पूर्ण श्रद्धा भावना से इस कार्य को कीजिएगा। बहुत सरल नियम है, माँ भाव की भूखी है, सच्चे भाव से कीजिएगा। मन कर्म वाणी से स्वयं को शुद्ध कीजिएगा, बस यही माता रानी को चाहिए। वीडियो आपके लिए मददगार रहा हो, मन में कोई सवाल हो, आपका अपना चैनल है, जरूर पूछ लीजिएगा। माँ रानी कृपा करे। जय श्री राधे, हर हर महादेव, जय माता दी।